नमस्कार साथियों, सफरनामा by Mukesh Jain में आप सभी का स्वागत है। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि टेक्नोलॉजी के इस युग में पैसा कमाना कोई कठिन कार्य नहीं है। बस आपको केवल आपकी योग्यता के हिसाब से उस काम का चयन करना है। यदि आप दसवीं बारहवीं पास हैं और यदि आप कंप्यूटर का ज्ञान रखते हैं और यदि आपको कंप्यूटर का ज्ञान नहीं भी है तो कहीं भी जाकर आप तीन महीने का बेसिक कोर्स कर सकते हैं, जिसमें आपको Hindi typing, English typing, Word, Excel में काम करना सीख जाओगे। नेट कैसे चलाना है, मोबाइल ने सब सिखा दिया हमको। जो हमारे पास स्मार्ट मोबाइल है उसमें हम बहुत कुछ काम तो कर ही लेते हैं अब। और अधिकतर बच्चों के पास स्मार्टफोन है, इसलिए अब स्मार्टफोन से हम टेक्नोलॉजी सीखकर अपने बिजनेस को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। साथियों, कई के पास लैपटॉप भी होगा, घरों में कंप्यूटर के साथ प्रिंटर भी है। तो यदि आपके पास कंप्यूटर प्रिंटर है और कहीं पर भी थोड़ी सी जगह है, चाहे आपकी फर्स्ट फ्लोर पे हो सकती है, चाहे आप जो कहीं कॉम्प्लेक्स बना उसके चढ़ाव के नीचे की दुकान हो सकती है, या आप चाहें तो आपके घर का बरामदा जो है वहाँ पर आप छोटी सी एक दुकान बना सकते हैं और इस काम को शुरू कर सकते हैं। इस काम को शुरू करने के लिए आप MP line, MP online service चालू कर सकते हैं, सीएससी कॉमन सर्विस सेंटर ले सकते हैं। अब इनके द्वारा आप कौन-कौन से काम कर सकते हैं, मैं आपको उसके बारे में जानकारी दूंगा। आपको बिजली का बिल भरना है, आप एमपी ऑनलाइन से भर दीजिए। आप किसी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज की फीस भरना है, एमपी ऑनलाइन के माध्यम से ही भराती है, आप वहाँ जाइए, फीस भर दीजिए, वो व्यक्ति उसका शुल्क ले लेगा जमा करने का। या आपको ज़मीन का कोई खसरा निकालना है तो आप उनके पास जाएंगे, वो फटाफट आपका खसरा निकाल देंगे और दस रुपये पेज आपको मिल जाएगा। यदि रिजल्ट आया है, मार्कशीट का प्रिंट आउट चाहिए, दस रुपये लेंगे, मार्कशीट का प्रिंट आउट मिल जाएगा। अर्थात यदि आपको कंप्यूटर का नॉलेज है तो आप उसके द्वारा कई कार्य कर सकते हैं।
आप घर बैठे बैठे कोई भी बुकिंग कर सकते हैं, कोई से विभाग की जानकारी चाहिए उस विभाग की जानकारी ले सकते हैं, संपत्ति कर भर सकते हैं, जल कर भर सकते हैं, बिजली का बिल भर सकते हैं। कई लोग ऐसे होते हैं जो वहाँ लाइन में लगना पसंद नहीं करते और आपके माध्यम से बिजली का बिल भर देंगे, कियोस्क के माध्यम से बिजली का बिल भर देंगे। आप कियोस्क चला लीजिए, आप अनुमति लेके शासन से जो भी उसकी आवश्यक दस्तावेज है उसकी पूर्ति करके आप एक वैधानिक दुकान अपनी चालू कीजिए। छोटी सी जगह में एक कंप्यूटर प्रिंटर लेके बैठ जाइए। इतनी सर्विसेज है ऑनलाइन, खसरे से लेकर आरटीओ का लाइसेंस आपको बनाना है तो आप वहीं आरटीओ का लाइसेंस ऑनलाइन कर सकते हैं। आपको फूड लाइसेंस चाहिए तो आप वहीं फूड लाइसेंस के लिए जो है कोई भी व्यक्ति आपके पास आता है आप वहाँ बोर्ड लगा दीजिए, या फूड लाइसेंस के लिए या, या जो है ड्राइविंग लाइसेंस के लिए कार्य किया जाता है, गुमास्ता के लिए फॉर्म भरे जाते हैं। ऑनलाइन जितने भी कार्य होते हैं आप केवल उस एक कंप्यूटर, प्रिंटर और इंटरनेट की मदद से सारे कार्य कर सकते हैं और साथियों अच्छा पैसा मिलता है, आपका व्यवहार बन जाता है, लोग आपसे जुड़ जाते हैं। इतने बच्चे हैं, वैकेंसी भरते हैं। अभी पुलिस भर्ती परीक्षा आती है, कम से कम मध्य प्रदेश जैसे में नौ नौ लाख बच्चों ने परीक्षा फॉर्म भरे। एमपी ऑनलाइन पे फुर्सत ही नहीं थी फॉर्म भरने के लिए। व्यावसायिक परीक्षा मंडल जितनी परीक्षाएं आयोजित करता है उनके सभी फॉर्म एमपी ऑनलाइन माध्यम से भरे जाते हैं। मैंने खुद ने देखा है कि जब पुलिस परीक्षा निकलती है या कोई भी जेल प्रहरी परीक्षा निकलती है, संविदा शिक्षक की परीक्षा निकलती है, एमपी ऑनलाइन पे ऐसी भीड़ लगी रहती है, सुबह से लेकर रात तक काम चलता है और एक एक एमपी ऑनलाइन वाला दो दो तीन तीन हजार रुपये आराम से कमाता है, आराम से, क्योंकि फॉर्म भरना, बच्चे इतने हैं, सेंटर है कहाँ आप देख लीजिए। आप अगर किसी गांव में रहते हैं, आप किसी कॉलोनी में रहते हैं तो आप देख लीजिए कॉलोनी में कितने हैं, और हर बच्चे का हर घर में कोई ना कोई ऑनलाइन काम होता ही होता है। और सब टेक्नोलॉजी जुड़े हुए थोड़ी है, जो बच्चे जुड़े वो बाहर जा चुके हैं, पेरेंट्स अकेले घर पे, अब उनको जानकारी चाहिए तो आ जाते हैं एमपी ऑनलाइन कि यार भैया मेरा बिजली का बिल भर दो, ये मेरा नल का बिल भर दो, ये मेरा जो है हाउस टैक्स भर दो। बहुत सारे काम होते हैं जो ऑनलाइन होते हैं। तो साथियों, आप अगर दसवीं बारहवीं पढ़े हुए हैं, थोड़ा कंप्यूटर से आप फ्रेंडली हो जाइए, इंटरनेट आप चलाना जानते ही हैं, एक प्रिंटर ले लीजिए। सरकार आपको नहीं हो तो आपको सरकार लोन दे रही है, आप स्ट्रीट वेंडर में अपना पंजीयन करा लीजिए, दस हज़ार रुपये तक का लोन तो वहीं मिल जाएगा। यदि आप एक साल बाद उस लोन को पे कर देंगे तो आप पचास हज़ार भी लोन ले सकते हैं। तो साथियों, आपको काम करना है, आपको सरकार पे ये नहीं बोलना है कि बेरोजगार बेरोजगार बेरोजगार, सरकार को काम धंधा ही नहीं, काम धंधा ही नहीं। अरे काम धंधे तो बहुत है, आप करना तो चाहो। आप कंप्यूटर जानते ही हो तो बढ़िया काम है, यू भी कंप्यूटर का है।
आपने देखा होगा, आप बैंक में जाते हो, भले पचास साल का है, पचपन साल का, वो कंप्यूटर चला रहे हैं चला रहे हैं, क्योंकि नौकरी करना है तो कंप्यूटर चलाना आना चाहिए। तो आपको ऐसा जीवन जीना है अगर अपना, तब भी कंप्यूटर आना चाहिए, मोबाइल आना चाहिए, मोबाइल का उपयोग आना चाहिए। केवल सुनने के लिए मोबाइल थोड़ी है, उसमें बहुत सारी चीज़ें होती है। सीखने के लिए इस युग में टेक्नोलॉजी के लिए बहुत संभावनाएं, अपार संभावनाएं। आप एक मिनट में, पहले क्या होता था, हम डाक भेजते थे, डाक दस दिन में पहुंचते थे, अब तो फट ईमेल हो जाता है, फैक्स हो जाता है, व्हाट्सएप से चला जाता है, कितनी सुविधाएं हो गई। लेकिन उसके लिए आपको इस टेक्नोलॉजी से परिचित होना पड़ेगा, उसका दोस्त बनना पड़ेगा, उसको अपनाना पड़ेगा और उसी से रोजगार पैदा करना पड़ेगा, उसी से घर चलाना होगा, आपके सारे खर्चे निकलेंगे। ऐसे ऐसे मैंने उज्जैन के अंदर देखे हैं जो केवल टाइपिंग करते हैं। हर व्यक्ति को टाइपिंग का काम पड़ता ही पड़ता है। कोई आवेदन बनाना है, किसी विभाग में जाना है, आवेदन बनाना है, आवेदन बनवा लिया, एक पेज के बीस रुपये मिलते हैं, दो पेज के चालीस रुपये मिल गए। आपको मूल निवासी प्रमाण पत्र बनना है तो आपको एम पी ऑनलाइन जाना है, वहाँ आपने ऑनलाइन आवेदन दिया, आपके कागज सबमिट हो गए। अर्थात आपके जन्म प्रमाण पत्र चाहिए तो आपको ऑनलाइन करना है, मृत्यु प्रमाण पत्र चाहिए आपको ऑनलाइन करना है, मतलब सब चीज़ तो आपको ऑनलाइन है, सारी चीज़ तो ऑनलाइन हो गई। इसलिए साथियों, आप अगर दसवीं बारहवीं पढ़े हुए हैं, आप थोड़ी बहुत भाषा समझते हैं, आप कंप्यूटर का ज्ञान रखते हैं, तो आप अपना ऑनलाइन सेंटर शुरू कीजिए। शुरू में तकलीफ आएगी, कोई दिक्कत नहीं, सीखेंगे, सीखते सीखते सीख जाएंगे, दो तीन महीने में तो आप ट्रेंड हो जाएंगे। फिर देखिए आप, कोई दिक्कत नहीं, कोई खर्चा नहीं, कुछ भी नहीं, केवल लाइट का बिल, इंटरनेट का पैसा बस, और उसमें कार्टेज लग रही प्रिंटर में वो, बाकी सब पैसा जेब में। कम पूंजी के बहुत सारे धंधे साथियों, पर करना होगा। अपन सोचते कि एकदम बड़ा आदमी बन जाएंगे, तो बड़े आदमी ऐसे नहीं बनते, शुरुआत छोटे से ही करना है। वो बहुत अच्छा काम है। दिन भर फालतू इधर उधर घूमने, बैठने बैठने, सरकार को कोसने, अपने घर वालों को कोसने, उससे कुछ नहीं होता है। अपना रास्ता खुद बनाइए। आपने मनुष्य जीवन लिया है, मनुष्य जीवन में ऊपर वाले ने आपको दो आंखें दी, दो हाथ दिए, दो पैर दिए, आप मजबूत बने हैं। अरे आप ऐसे ऐसे लोगों से सीखिए कि प्रभु ने उनमें कुछ कमियां रख दी, लेकिन उन कमियों को उन्होंने विशेषताओं बदल दिया। हम देखते हैं कि किसी के बच्चों के हाथ नहीं है तो पैरों द्वारा चित्रकारी करता है। बताओ आप, अगर वो रोता रहता तो रोता ही रहता।
तो रोना कोई समस्या का हल नहीं है। सब कुछ है आपके अंदर, सब आप में ही है, बाहर कुछ भी नहीं है। आप सोचो कि आपका कोई दोस्त कमा के आपको दे देगा, नहीं देगा, खुद को ही करना है। अपने क्या कहावत है, बिना मरे स्वर्ग नहीं दिखता है। स्वर्ग देखना है तो खुद को ही जाना पड़ता है। है कि नहीं अपने यहाँ? भारत में कहते हैं कि नहीं अपने देश में? कहावत है अपने अपने बुज़ुर्ग के गए। अर्थात उनका उद्देश्य ये था कि भैया तुमको अगर अच्छी चीज़ कुछ भी देखना है, स्वर्ग मतलब बहुत अच्छी चीज़, सारी सुविधाएँ, अलौकिक आनंद, तो वो कब होगा जब खुद कुछ करोगे, दूसरे करेंगे तो आपको मजा नहीं आना है। इसलिए सेल्फ कॉन्फिडेंस, निडर बनो, हिम्मत रखो और काम करो, फिर देखो सफलता आपके चरणों में होगी। पर करने की इच्छा शक्ति तो होना चाहिए ना। और इच्छा शक्ति अगर है, मन में विश्वास, मन के हारे हारे मन के जीते जीत, अगर मन में आपने विश्वास ठान लिया तो कोई काम जो है छोटा नहीं है। इसलिए साथियों आज के लिए इतना ही। शुरू कीजिए आप और देखिए फिर आप कहाँ से कहाँ पहुँचते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।